अगर आप leakage से परिशान हो चुके हो, फिर चाहे आपका छट leakage हो रहा है, या फिर आपने छट के उपर जो टाईल लग वाली है, उसके वज़े से अगर आपकी छट leakage हो रही है, या फिर आपके जो metal sheet होते हैं, या फिर cement sheet होते हैं, वहाँ पर भी leakage की समस्या होती है, तो ऐसे स traditional method से उनके result तो अच्छे होते हैं पर उनके वज़े से आपका cost और आपके slab के उपर जो वजन है वो बढ़ जाता है और उसका इस्तमाल सिर्फ आप अपने RCC छत के उपर कर सकते हैं metal sheet या फिर किसी other surface पे आप इसका इस्तमाल नहीं कर सकते हैं तो हाजिर है इसी समस्या का समाधान elephant shield liquid rubber जिसका इस्तमाल आप किसी भी surface पे आसानी के साथ कर सकते हैं यह जो product है यह DIY product है यानि कि do it yourself अब इस product का इस्तमाल करने के लिए आपको किसी expert की ज़रुरत नहीं है आप अ संग को control करने के लिए उसके बार में chemical protection के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है अब यहाँ पर वीडियो के end में मैं आपको एक ऐसी bonus टिप दूँगा जिससे आपका water proving का problem भी solve हो जाएगा और आपका घर का temperature भी कम करने में आपको ज़रू मदद मिलेगी और यह product वाकई में क काम करता है या नहीं इसके बार में हम एक छोटा सा टेस्ट लेंगे जिसमें कि हम एक flower pot को leak कर देंगे और उसके बाद में उसके उपर elephant sheet liquid rubber का एक coat लगाएंगे और यह देखेंगे कि leakage आखिर रुका है या नहीं तो इस पार्ट को miss बिल्कुल भी मत कीजी यह elephant sheet liquid rubber जो है य उनके उपर GI sheet, cement sheet या फिर polycarbonate sheet इनके उपर तो कर सकते हैं साथ में चाइना मोजयक जो होती है वहाँ पर भी leakage की समस्या होती है तो उसके उपर भी आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं साथ में लकडी पत्थर, foam, metal इस तरह के सतर पर आप इसका directly उपयोग कर सकते हैं देखिए दोस्तों waterproofing के उपर तापमान का बहुत जारा आसर होता है फिर चाहे वो expansion हो या फिर contraction हो तो ऐसी चीजों को ये liquid rubber आराम के साथ सह सकता है इसका कारान ये होता है कि इसकी stretch ability जो की 950 प्रतिशत होती है और वापस से इसकी जो recovery है वो 95% तक होती है अब जैसा कि हम इस अगले sample को stretch करके देखते है तो यहाँ पर आप clearly देख सकते है कि इसके उपर कोई भी असर नहीं हो रहा है यानि कि हम इसे इतना खीच रहे है फिर भी ये फट नहीं रहा है इसका फाइदा ये होता है कि expand होने के कारण या फिर contraction होने के कारण इसमें किसी भी प्रकार के cracks नहीं आत तो इसी से इसकी durability के बारे में पता चलता है देखे दोस्तों ये आप directly surface पर apply कर सकते है इस वज़े से ये आपका time और पैसे दोनों चीजों को save करता है ये product जो है ये UV stable है और तो और eco friendly भी है और हाँ ये product जो है वो non toxic है और जहां तक बात आती है इस product को apply करने की तो आपको किसी भी प्रकर के fire torch के आवशकता नहीं होती है बस इस product को खोलो और लगा लो इतना आसान है तो चलिए अब इसके application के बारे में भी देख लेते हैं तो इसके लिए आपको simple तीन चीजों की आवशकता होती है सबसे पहली चीज नाइलोन brush दूसरी चीज wire brush और तीसरी चीज जड़ू अब सबसा पहली चीज जड़ू की मदद से आपको आपके पूरे slab को साफ कर लेना है उसके बाद में wire brush की मदद से जहाँ पर आपकी cement slurry या फिर कुछ cement की पपडिया या फिर कोई plaster का माल है तो उसे आपको निकाल लेना है application करने से पहले ये ज़रू ध्यान में रखिये कि वहाँ पर किसी प्रकर की धूल नहीं होनी चाहिए जिससे की bonding पर effect आ सकता है अब proper slab का inspection कीजे जहाँ पर आपको cracks दिखाई दे रहे होंगे वहाँ पर आपको पहले तो एक coat elephant shield liquid rubber को apply कर लेना है उसके बाद जाकर आपको ये जो सफेद कपड़ा आप देख रहे ह उसके बाद बारी आती है आपके second coat की यानि की liquid rubber का second coat आपको इस fabric के उपर देना है इस तरह से आपको पहले तो crack को treat करना है और ये जो liquid rubber है ये 30 minute के अंदर set हो जाता है और 24 गंटे के अंदर ये सूख कर तयार हो जाता है अब ये तो बात हो गई दोस्तो crack की और जहां तक liquid rubber का इस्तमाल करते हुए एक patch बनाया जा रहा है जैसे कि आप इस procedure को देख पा रहे होंगे ये बहुती जादा आसान है इसी वज़े से मैंने आपसे कहा कि इसके लिए आपको किसी skilled labor की आवशक्ता नहीं होती है ये आप अपने आपसे ही कर सकते है ये जो liquid rubber है ये एक protective layer ब दोस्तों अब मैं आपको एक bonus tip बताता हूँ जैसा कि आपके दिमाग में ये सवाल आया होगा कि इसके color के कारण कहीं इस waterproofing के वज़े से घर के अंदर का तापमान तो नहीं बढ़ेगा तो पहली चीज़ तो ये है कि ये product UV stabilize है और दूसरी चीज़ जब आप liquid rubber का coat अपने चत के उपर लगा लेंगे तो उसके 10 दिन के बाद आप किसी भी प्रकार के water based paint का इसके उपर इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप white color का इस्तमाल करेंगे तो इससे आपके चत का temperature भी नहीं बढ़ेगा यानि कि गर्मी के season में आपको घर के अंदर अच्छी कासी रहत मिल सकती है और अगर आप अपने चत के उपर tile लगवाने के बारे में सोच रहे है तो आप पहले अपने चत के उपर elephant shields liquid rubber का इस्तमाल कर सकते हैं उसके बाद जाकर अगर आप tile का इस्तमाल करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी पर अगर आप बिना waterproofing किये अपने चत के समस्या और भी जादा बढ़ जाती है और कुछ लोगों का ये सवाल आता है कि हमने अपने चत के उपर china mozak को लगा लिया है और leakage हो रही है तो ऐसी चत के उपर भी आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं जहापर आपके cracks है उन्हें अच्छे से feel करने के बाद आपकी leakage की समस्या क कवर हो सकता है महीं पर अगर हम double coat की बात करते हैं तो एक लिटर में 12 से लेके 15 स्क्वेर फिट एरिया कवर हो जाता है और जब भी आप इस product का इस्तमाल करने वाले है तो कुछ सावधानिया आपको ज़रूर बरतनी चाहिए जैसे कि मैंने आपसे कहा कि cleaning तो ज़रूरी होत करके आपको water-based color का इस्तमाल करना है ये ज़रूर ध्यान में रखिए कि इस liquid rubber के उपर आपको कभी भी oil-based paint का इस्तमाल नहीं करना है अब यहाँ पर इस product का छोटा सा waterproofing test हम करके देखेंगे इसे नीचे से hole करने के बाद ये leakage हो जाएगा और जैसे कि आप देख रहे है इस इस flower pot से leak नहीं हो रहा है यानि कि ये product अच्छे से काम कर रहा है तो दोस्तों जैसे कि हमने देखा ये जो elephant shield liquid rubber है इसका इस्तमाल आप बहुत सारे जगह पर कर सकते है यानि कि product एक और उपयोग अनेक जैसा कि आप अगले list में देख रहे हैं इस product का आप बहुत सारे जगह पर इस्तमाल कर सकते हैं और बहुत सारे सतव पर भी इसका इस्तमाल आराम के साथ किया जा सकता है जैसा कि मैंने आपको शुरुवाती वक्त में ही कहा है कि यह न सिर्फ आपके waterproofing के समस्या का हल है बलकि जहाँ पर MS structure होते है जहाँ पर जंकी समस्या होती है तो उसे control करने क के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है और तो और chemical protection के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है इसी वज़े से सालों से इसका इस्तमाल Canada, US, UK, Europe और Australia में 10 साल से भी अधिक समय से किया जा रहा है तो अगर आप इस product को purchase करना चाहते है तो description box में मैंने link दी है उस link पर click करने के शील्ट rubber liquid का इस्तमाल करना न भूले